नमस्कार, Prabhasakshi पॉडकास्ट में आप सभी का स्वागत है। आज के इस पॉडकास्ट में बात करेंगे कि संसद के मॉनसून सत्र की शुरुआत से पहले Gautam Adani ने दिया बड़ा बयान, क्या अब थमेगा हंगामा? तो आइए सुनते हैं आज के इस पॉडकास्ट को, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें ताकि आप रोज़ ऐसे ही इंटरेस्टिंग और जानकारीपूर्ण पॉडकास्ट सुन सकें। अडानी समूह के चेयरपर्सन Gautam Adani ने कहा है कि hindenburg की रिपोर्ट गलत सूचना और बदनाम आरोपों का एक संयोजन थी। कंपनी की वार्षिक आम सभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि hindenburg की ओर से लगाए गए आरोपों में से अधिकांश 2004 से 2015 तक के थे, जबकि उन सभी का निपटान उस समय अधिकारियों द्वारा किया गया था। उन्होंने कहा कि यह रिपोर्ट हमारी प्रतिष्ठा को नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से जानबूझकर लाई गई थी और यह एक दुर्भावनापूर्ण प्रयास था। अडानी का यह बयान इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि 20 जुलाई से संसद का मॉनसून सत्र शुरू होने वाला है। अडानी के इस बयान के बाद सवाल उठा है कि क्या मॉनसून सत्र में विपक्ष अब इस मुद्दे को उतने ही पुरजोर ढंग से नहीं उठाएगा। हम आपको यह भी याद दिला दें कि संसद का बजट सत्र अडानी समूह पर hindenburg की ओर से लगाए गए आरोपों की जेपीसी मांग कराने को लेकर हुए हंगामे के चलते बाधित हुआ था। विपक्ष ने मॉनसून सत्र में भी जेपीसी की मांग पुरजोर ढंग से उठाने की तैयारी की है, इसलिए अडानी का यह कहना कि hindenburg के आरोप दुर्भावनापूर्ण थे काफी मायने रखता है। कांग्रेस का कहना है कि इस कारोबारी समूह से जुड़ा घोटाला राजनीतिक निजी साझेदारी का मामला है और इसकी सच्चाई सिर्फ संयुक्त संसदीय समिति यानी जेपीसी के जरिए ही बाहर आ सकती है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी भी अडानी मुद्दे पर केंद्र सरकार को बार बार घेरते हुए कहते हैं, यह हम दो हमारे दो की सरकार है। राहुल गांधी कहते रहे हैं कि अडानी मुद्दे पर चर्चा नहीं होने देने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हर संभव कोशिश करेंगे। हम आपको यह भी बता दें कि अभी हाल ही में उच्चतम न्यायालय ने भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड सेबी को Gautam Adani की अगुवाई वाले समूह द्वारा शेयर मूल्यों में हेराफेरी करने के आरोपों की जांच पूरी करने के लिए 14 अगस्त तक का समय दिया था। भारत के प्रधान न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ की अध्यक्षता वाली पीठ ने सेबी को Gautam Adani की अगुवाई वाले समूह पर लगे शेयर मूल्यों में हेराफेरी के आरोपों की जांच पर अपडेटेड स्थिति रिपोर्ट दाखिल करने का आदेश दिया था। हम आपको याद दिला दें कि उच्चतम न्यायालय ने 2 मार्च को Gautam Adani की अगुवाई वाले समूह द्वारा शेयर मूल्यों में हेराफेरी करने के आरोपों की जांच करने के लिए छह सदस्यीय समिति बनाने का आदेश दिया था। उल्लेखनीय है कि कारोबारी समूह पर यह आरोप अमेरिकी शॉर्ट सेलर कंपनी hindenburg ने अपनी रिपोर्ट में लगाए थे। हिंडनबर्ग रिसर्च की रिपोर्ट के चलते अडानी समूह के शेयरों में तगड़ी गिरावट आई, जिससे इस कारोबारी समूह के प्रमुख Gautam Adani दुनिया के शीर्ष अरबपतियों की सूची में काफी पिछड़ चुके हैं। hindenburg की रिपोर्ट आने के बाद अडानी समूह ने अपने एफपीओ को पूर्ण अभिदान मिलने के बावजूद उसे नैतिकता के आधार पर वापस ले लिया था। इस मामले ने इतना तूल पकड़ा था कि भारतीय रिजर्व बैंक ने सभी बैंकों से अडानी समूह को दिए गए कर्ज के बारे में विस्तृत जानकारी मंगा ली थी। जहां तक एफपीओ वापस लेने की बात है तो उसने सभी को चौंकाया, क्योंकि शुरुआती निराशाजनक प्रतिक्रिया के बाद अंतिम दिन अडानी समूह के एफपीओ को पूर्ण अभिदान मिल गया था। इस बारे में खुद Gautam Adani ने एक बयान में कहा कि बाजार में उतार चढ़ाव के कारण उनके समूह की प्रमुख कंपनी को पूर्ण अभिदान मिलने के बावजूद अनुवर्ती सार्वजनिक निर्गम एफपीओ को वापस लेने का फैसला किया गया है। जहां तक अडानी के आज के बयान की बात है तो इसमें समूह के प्रति विश्वास बनाए रखने का निवेशकों से आग्रह किया गया है। हम आपको यह भी याद दिला दें कि एफपीओ को वापस लेते समय भी Gautam Adani ने कहा था कि हम परियोजनाओं को समय पर पूरा करने पर ध्यान केंद्रित करना जारी रखेंगे। अडानी ने कहा था कि कंपनी की बुनियाद मजबूत है। आज के लिए इतना ही। अगले पॉडकास्ट में किसी और मुद्दे पर देंगे आपको विस्तृत जानकारी। तब तक के लिए जुड़े रहें Prabhasakshi के साथ।